दोस्तों, बहुत से किसान भाई हैं जो पपीते की खेती करना चाहते हैं, लेकिन वो कंफ्यूज रहते हैं कि वो रेड लेडी लगाए या फिर 15 नंबर। तो आज के इस वीडियो में मैं आपका इसी कन्फ्यूज़न को दूर करने वाला हूँ कि आप 15 नंबर लगा सकते हैं या फिर रेड लेडी। तो दोनों वैरायटीज़ का मैं comparison करने वाला हूँ, जिसमें कि इनका जो ओरिजिन है वो कहाँ से हुआ है और इनका जो क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा होता है ग्रो करने के लिए, इनका जो यील्ड निकलता है वो कितना होता है, फ्रूट का साइज़ क्या होता है और मार्केट में इन दोनों में से किसका ज़्यादा डिमांड रहता है। तो ये सभी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखना और हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इनके ओरिजिन्स के बारे में। रेड लेडी का जो ओरिजिन है वो ताइवान से हुआ है और जो 15 नंबर का ओरिजिन है वो लोकल इंडियन वैरायटी है। वैसे तो वो जो 15 नंबर है वो अभी भी अनडिफाइंड है कि किससे निकला हुआ है ये वैरायटी, पर काफ़ी research करने के बाद ये पता चला है कि ये क्लोजली रिलेटेड है पूसा डिलीशियस और हनी ड्यू से, तो इसका जो ओरिजिन है ये यहाँ से हो सकता है। रेड लेडी 786 है वो एफ वन वैरायटी है और जो 15 नंबर है वो एफ वन वैरायटी नहीं है। अब बात करते हैं दोनों के फ्रूट कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। रेड लेडी का जो शेप रहता है वो ओवल रहता है और जो इसका जो फ्लैश होता है वो रेड कलर में होता है, और जो 15 नंबर का शेप होता है वो थोड़ा एलोंगेटेड होता है और इसका जो फ्लैश है वो थोड़ा ऑरेंज होता है। कीपिंग क्वालिटी की बात करें तो जो रेड लेडी है वो ज़्यादा कीपिंग क्वालिटी रखता है, वहीं पे जो 15 नंबर है उसका जो कीपिंग क्वालिटी है वो कम रहता है, क्योंकि जो रेड लेडी है उसका जो फ्लैश है वो काफ़ी मोटा होता है एज़ comparison टू 15 नंबर, जिससे कि जो रेड लेडी है वो ईजिली ट्रांसपोर्ट हो जाता है 15 नंबर के comparison में। यील्ड की बात करें तो दोनों ही ऑलमोस्ट सेम जैसा यील्ड देते हैं। एक साल के अंदर में ये दोनों 60 किलो तक का फल देते हैं। अब बात करते हैं डिसीज़ रेजिस्टेंस के बारे में कि इन दोनों वैरायटीज़ में कौन सबसे ज़्यादा डिसीज़ रेजिस्टेंस होता है। रेड लेडी 786 उसका जो डिसीज़ रेजिस्टेंस है वो बहुत ही कम होता है, क्योंकि ये पाउडरी मिल्ड्यू और जो रिंग स्पॉट वायरस है इसमें बहुत ही जल्दी आता है, जिससे कि इनमें जो मेहनत है वो काफ़ी ज़्यादा लगता है, क्योंकि आपको बार-बार इसके लिए स्प्रे करना पड़ता है। और वहीं पे जो 15 नंबर है वो काफ़ी ज़्यादा डिसीज़ रेजिस्टेंस होता है, जिसकी वजह से इसमें स्प्रे कम करना पड़ता है। 15 नंबर में बहुत ही लेट से रिंग स्पॉट आता है। अब बात करते हैं कि इन दोनों में मार्केट में सबसे ज़्यादा कौन चलता है। दोनों का जो डिमांड है वो अलग-अलग टाइम पे रहता है। ठंड के टाइम में सबसे ज़्यादा जो डिमांड रहता है वो 15 नंबर का होता है और वहीं पे जो गर्मी में रेड लेडी का जो डिमांड है वो सबसे ज़्यादा रहता है। इन दोनों का जो कीपिंग क्वालिटी होता है वो अलग-अलग है, इसीलिए जो ठंड में ज़्यादातर डिमांड रहता है 15 नंबर का है और वहीं पे जो रेड लेडी है उसका जो डिमांड है वो गर्मी में रहता है। इनके प्राइजेस में डिफरेंस उतना नहीं होता, लेकिन जो रेड लेडी होता है वो थोड़ा महंगा बिकता है 15 नंबर से, क्योंकि इसका जो कीपिंग क्वालिटी है वो ज़्यादा रहता है एज़ comparison टू 15 नंबर। अब बात करते हैं प्राइस और प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में।
जो रेड लेडी होता है उसका डिमांड हमेशा ज़्यादा रहता है 15 नंबर के comparison में, क्योंकि रेड लेडी का स्वीटनेस ज़्यादा रहता है 15 नंबर से। रेड लेडी का जो सैपलिंग्स होते हैं वो थोड़े महंगे होते हैं और 15 नंबर के जो सैपलिंग्स होते हैं वो थोड़े सस्ते होते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही बताया है कि जो रेड लेडी होता है वो एफ वन हाइब्रिड वैरायटी होता है और जो 15 नंबर है वो एफ वन नहीं है, तो इसलिए इनमें जो रेट का डिफरेंस रहता है। अब बात करते हैं कि इन दोनों वैरायटीज़ में आपको किसे लगाना चाहिए। तो मेरे हिसाब से जो सबसे अच्छा वैरायटी है वो रेड लेडी है, क्योंकि इसमें जो मेल का संख्या है वो बहुत ही कम निकलता है। वहीं पे जो 15 नंबर है वो एफ वन वैरायटी नहीं है, जिसके कारण जो मेल का संख्या है वो ज़्यादा निकलता है 15 नंबर पे, तो आपको इससे काफ़ी नुकसान हो सकता है। रेड लेडी में जो वायरस का शिकायत है वो ज़्यादा रहता है 15 नंबर के comparison में, लेकिन हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो आपको रेड लेडी में ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये क्यों होगा? क्योंकि जो वायरस होता है वो एक ही बार में सभी प्लांट्स में नहीं पहुंचता, तो उसके लिए आप अच्छे से अगर मेहनत करोगे तो आप रेड लेडी को भी अच्छे से उगा सकते हो। अभी भी जो मार्केट में डिमांड है वो रेड लेडी का सबसे ज़्यादा है, क्योंकि ये कॉमर्शियल वैरायटी है और जो 15 नंबर होता है वो कॉमर्शियल वैरायटी नहीं है, पर ये फिर भी इसे लगाया जाता है। अगर आप 15 नंबर वैरायटी लगाते हैं तो उसे आप ज़्यादा दिन तक रखें, क्योंकि इसमें जो वायरस का अटैक है कम होता है, तो ये ज़्यादा दिन तक चलता है। वहीं पे जो रेड लेडी होता है वो ज़्यादा दिन तक नहीं चलता, ये एक साल तक ही रहता है। तो अपने कन्वीनियंस के हिसाब से आप अपना वैरायटी चूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमारा जो प्रेफरेंस रहता है वो रेड लेडी रहता है, क्योंकि ये एफ वन हाइब्रिड है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।